हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू सलीम की कली और दोस्तो फाइनली मैंने स्पोइलर मंगा लिया है जिसके उपर अब तक के सबसे ज़्यादा कमेंट आते हैं मेरे पास और ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ आपको एक चीज मुझे बतानी थी दोस्तो आप इसको आफलाइ इन्होंने लगा कर दी होती है मतलब इसको फिनिस करा होता है बाकी पेंट नहीं मिलेगा ठीक है वो इसलिए नहीं मिलता क्योंकि हर किसी की गाड़ी का जो पेंट है वो अलग होता है इसलिए ये हमें क्या करते हैं इस पे पुट्टी मारके दे देते हैं और बेज देते है spoiler को चाहे online करीदो चाहे offline करीदो जब भी spoiler आप online या offline करीदने जाओगे तो यहाँ पर देख सकते हो यह पूरी gray color की इसके उपर fiber के उपर putty लगाई रहती है जिससे finishing आ जाती है spoiler के उपर ठीक है लेकिन इसको paint नहीं करके दिया जाता है और यहाँ पर पीछे इसकी पूरी tail lamp मिल जाती है जो के बड़ा सा पीछे high mounted light है काफी लंबी इसके पीछे दी गई है और यह इसके साथ wiring मिलती है तो यह video बनाने का मेरा यही मकसद है मैं आपसे एक बार पहले पूछना चाहता हूँ तभी इसकी complete वीडियो मैं लेकर आऊँगा installation की और paint की ठीक है फिलाल मैं आपसे यह पूछना चाहता हूँ कि इसके उपर मैं spoiler के जैसे मेरी गाड़ी का color है वैसा ही paint करा हूँ या फिर इसको glossy black करा हूँ और इसको जो paint करा हूँ वो denter painter के पास ले जाकर करा हूँ या फिर जो spray can आती है paint की उससे करूँ क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि spray can जितनी भी paint की आती है वो black color में मिल जाती है white color में मिल जाती है red में और मतलब जो ऐसे main main color है उसकी can हमें मिलती है ठीक है बाकी जैसे हमारी गाड़ी का color है वैसा color spray can में नहीं मिलता है तो अगर spray can से करूँगा तो मैं इसको glossy black ही करूँगा तो दोस्तों आप मुझे बताओ इस वीडियो पे comment करके मैं इसको कौन सा paint कराओ और कौन सा सस्ता पढ़ने वाला है और कौन सा महंगा पढ़ने वाला है या कौन सी चीज बढ़िया रहने वाली है और इसकी मैं complete installation और paint की वीडियो तब ही लेकर आऊँगा जब मुझे इस वीडियो से पता चल जाएगा कि किस चीज की demand जादा है और उसी वीडियो में इसकी pricing और detail वीडियो बनेगी ठीक है आभी फिलाल मैंने आपको बता दिया है कि मेरा spoiler मेरे पास आ चुका है इसमें जो मुझे आपको बताना था वह मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको बता दिया है बस इसमें मुझे confusion था कि मुझे इस पे कैसा paint करना चाहिए तो इसलिए मैंने ये वीडियो डाली है तो आप ये मेरा confusion दूर करो कमेंट करके जल्दी से बताओ इस पे कौन सा paint मैं करा हूँ ठीक है दोस्तो